हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को। और देखिए यूपी b.Ed एंट्रेंस अभी आपने दिया, इसके बाद आपका एडमिशन होगा। तो बहुत सारे आपके मन में डाउट्स है कि सब्जेक्ट क्या-क्या पढ़ने होंगे। मैं साइंस से हूँ, कॉमर्स से हूँ या आर्ट साइड से हूँ। तो इस वीडियो को छः से सात मिनट अच्छे से देखना, आपका कोई भी डाउट्स नहीं बचेगा, सभी क्लियर हो जाएगा। इसमें कि b.Ed कुछ यूनिवर्सिटी में ईयरली है, कुछ आपका सेमेस्टर वाइज है। साथ ही साथ कितनी फाइल्स बनेगी, ये कितने लेसन प्लान बनेंगे और किस तरीके से टीचिंग होगी और कौन-कौन से आपके सब्जेक्ट होंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। सबसे पहले देखिए इस पे बात कर लेते हैं कि आपका b.Ed जो है आपका कुछ यूनिवर्सिटी में ईयर वाइज है और किसी में जो है आपका सेमेस्टर वाइज भी है। देखिए आपका तो इसमें देखिए ईयर वाइज में क्या होगा, b.Ed में केवल दो ही पे आपका दो ही बार में पेपर होगा, एक आपका एक साल में यहाँ पे होगा और फिर आपका दूसरे साल में यहाँ पे होगा। यहाँ पे देखिए सेमेस्टर वाइज में क्या होगा, आपके चार सेमेस्टर हो गए। देखो तो कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी है कि आपके सेमेस्टर वाइज जो है आपके पेपर कराती है और कुछ आपके ईयरली वाइज कराती है। तो आप देखिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपका सेमेस्टर वाइज या आपका ईयर वाइज में, तो जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है उसको अच्छे से कर लीजिए, इसमें कोई भी अंतर नहीं है। इसके बाद देख लेते हैं, देखिए दोस्तों सब्जेक्ट आपके क्या होंगे, तो इसको अच्छे से देखना। ये जो है यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसको ध्यान से इसको देखना कि मतलब किस तरीके से आपके पेपर होंगे। तो देखिए आपका फर्स्ट ईयर में आपके छः पेपर हो गए। देखिए सेमेस्टर वाइज का मैं कह नहीं सकता किस तरीके से होगा, लेकिन ये जो छः पेपर का सिलेबस है इसी को बांट दिया जाएगा सेमेस्टर में। अब यहाँ पे ये ईयरली वाइज है, मेरा सीसीएस यूनिवर्सिटी का है इसमें, तो ये मेरा है आर्ट साइड का। तो यहाँ पे देखिए आपके छः पेपर हो गए इसमें, कितने पेपर हो गए, छः पेपर हो गए फर्स्ट ईयर में। और इसमें भी देखिए आपका ये जो आपके चार पेपर जो है ये, ये कंपलसरी है। यहाँ पे देखिए कोड 101, 102, 103, 104 आपका, मैं अभी इसका दिखा दूँगा पूरा जो सिलेबस भी होगा इसमें। इसी के साथ साथ जो चॉइस के होंगे आपके, ये दो सब्जेक्ट थे ये मेरे आर्ट साइड में, एक इसमें आपका पेडागोजी ऑफ हिंदी और पेडागोजी ऑफ सोशल साइंस। देखो मेरा, मैंने बीए किया था तो मेरा ये सब्जेक्ट था। अब यहाँ पे मेरे पास और भी ऑप्शन था लेने के लिए सब्जेक्ट को, यहाँ पे मैं हिंदी की जगह दूसरी लैंग्वेज ले सकता था, इंग्लिश। और यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे बहुत सारे और भी सब्जेक्ट है, जैसे होम साइंस ले सकता था या इसी के साथ साथ मैथ भी ले सकता था। कोई बाउंडेशन नहीं ऐसी कि मुझे यही लेना होगा, लेकिन मैंने ये लिया। क्यों लिया? क्योंकि देखिए अब मैंने बीए में जो है मेरा हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स मेरा सब्जेक्ट था, तो टीजीटी के लिए कॉम्बिनेशन तो बिल्कुल आपका ग्रेजुएशन से देखा जाता है। तो यहाँ पे जो टीचिंग होगी आपका, ये टीचिंग सब्जेक्ट है पेडागोजी ऑफ सोशल साइंस, यानी कि सामाजिक विज्ञान के जो टीचर है किस तरीके से जो है शिक्षण कराए गए, किस तरीके से पढ़ाए गए, तो ये आपका देखा जाएगा। साथ ही साथ देखिए हिंदी ये था मेरा। इसके बाद अगर यहाँ पे अगर आप कॉमर्स से हो, यहाँ पे देख लीजिए आप, मैंने बता दिया राइट साइड का, तो यहाँ पे देखिए कॉमर्स के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे चार कंपलसरी हो गए, ये आपके चारों पेपर कंपलसरी, इसके बाद दो सब्जेक्ट आपके चॉइस वाले हो गए, वो यहाँ पे आपके क्या हो गए, एक तो वही देख लीजिए आपका एसएसटी होगा, यानी कि है ना, यही आपका पेडागोजी ऑफ सोशल साइंस, ये आप ले सकते हो। इसी के साथ साथ दूसरा ऑप्शन होगा आपके पास मैथ का, कि आप मैथ भी ले सकते हो। तीसरा ऑप्शन होगा आप कॉमर्स भी ले सकते हो। इसी के साथ साथ आपकी इच्छा है कि आप इंग्लिश भी ले सकते हो इसमें, यानी कि पेडागोजी ऑफ इंग्लिश। तो ये आपके जितने भी सब्जेक्ट हो गए, बहुत सारे हो गए, आठ या दस सब्जेक्ट है इसमें, तो आपकी इच्छा है कि कोई भी दो ले लीजिए, लेकिन दो वे सब्जेक्ट लीजिए जिससे आपको देखिए टीचिंग कराने में फ़ायदा हो या आगे इसका बेनिफिट आपको मिले। क्योंकि देखिए मान लीजिए कि यहाँ पे जब टीचिंग चलेगी तो पेडागोजी ऑफ सोशल साइंस मेरा ये सब्जेक्ट था, तो यहाँ पे मैं जो टीचिंग कराऊंगा वो मैं हिस्ट्री के जो टॉपिक होगी, जैसे बाबर है, हुमायूं है, या इसके बाद जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इसका मैं आराम से बहुत ही अच्छे से करा दूंगा क्योंकि मैंने पूरा पढ़ा है ये। तो इसी तरीके से वे सब्जेक्ट ले जिसमें आपका इंटरेस्ट हो या आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा हो। इसी के साथ साथ यहाँ पे देखिए आपका ये साइंस के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, देखो एक सेकेंड रुकना, यहाँ पे चार कंपलसरी सभी के लिए। इसके बाद अगर है आप साइंस ग्रुप से, तो यहाँ पे आपके जो सब्जेक्ट हो गए, ये देखिए ये दो चॉइस वाले सब्जेक्ट आप कौन-कौन से ले सकते हैं। एक ले सकते हैं आप भाई यहाँ पे मैथ ले सकते हैं, इसी के साथ साथ यहाँ पे आप एक ले सकते हैं साइंस, और फिर इसके अलावा एक आपका एग्रीकल्चर है, और आपका और भी बहुत सारे सब्जेक्ट है इसमें, जैसे आपने बीटेक किया होगा या बीसीए किया होगा तो आप मैथ साइंस ले सकते हैं, कंप्यूटर ले सकते हैं। तो केवल आपको दो सब्जेक्ट पढ़ने होंगे बस, चार कंपलसरी सभी के लिए, दो होते हैं चॉइस के, और दो में से आप, आपकी इच्छा आठ या दस सब्जेक्ट होते हैं उसमें से आप ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, सब्जेक्ट का जो ये मैटर है आपको समझ आ गया होगा आपको क्या पढ़ना होगा। अगर आपने कॉमर्स यानी कि बीकॉम किया है तो आप मैथ ले लीजिए, कॉमर्स ले लीजिए, या आप यहाँ पे एसएसटी ले लीजिए। इसी के साथ साथ अगर आपने बीए किया है तो आप भाई हिंदी ले सकते हैं, और आप पेडागोजी ऑफ इंग्लिश ले सकते हैं, और दूसरा एसएसटी और होम साइंस वगैरह बहुत सारे सब्जेक्ट वो भी आप ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपके ये छः पेपर हो गए, देखो ये छः पेपर है आपके। अब ये कितने कितने मार्क्स के हो गए, तो यहाँ पे जो पेपर होता है फर्स्ट ईयर में ये होता है सभी होता है आपका 80 मार्क्स का होता है, और बाकी जो है आपका हर एक सब्जेक्ट में 20 नंबर का जो होता है ये प्रैक्टिकल होता है, या आप इसको कह सकते हैं इंटरनल। ये तो इसमें तो फुल मार्क्स आपको दिए जाते हैं लगभग सभी कॉलेज में, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट। अब देखिए यहाँ पे जो मेहनत करनी होगी, ये जो छः सब्जेक्ट है आपके, इसमें हर एक पेपर जो होगा 80 नंबर का होगा और 20 नंबर का तो भाई आपका ये प्रैक्टिकल होता है या इंटरनल होता है। इसमें बहुत अच्छे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। तो यानी कि कितना हो गया यहाँ पे छः मान लीजिए कितना हो गया टोटल, कितना हो गया ये छः पेपर हो गया कुल मिला के प्रैक्टिकल सहित आपका, सॉरी इंटरनल सहित 600 नंबर का हो गया ये आपका। इसके बाद देखिए आपका ये है आपका वाइवा वॉइस एग्जामिनेशन या आपका असेसमेंट यहाँ पे, या यानी कि आपका जो फाइल्स वगैरह बनेगी वो सब। तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपका 100 नंबर का। तो इसमें ये जो 100 नंबर है ना आपके, इसमें लगभग पिचानवे, छियानवे, नब्बे नंबर तक दे दिए जाते हैं आपको गवर्नमेंट और प्राइवेट सभी में देखो। और इसी के साथ साथ तो ये कुल मिला के फर्स्ट ईयर का जो ये रिजल्ट आता है ये 700 नंबर में से आता है। दोस्तों अब आपके मन में ये आएगा कि देखिए कि किस यूनिवर्सिटी में या किस कॉलेज में नंबर ज़्यादा दिए जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं देखिए कि आपका अगर परसेंटेज आपको पिछहत्तर प्लस लाना, पिछहत्तर या अस्सी तक लाना है, तो देखिए आपका छः पेपर हो गए, कितने के हो गए, आठ अस्सी नंबर का था, आठ छिंग अड़तालीस, यानी कि आपका चार सौ अस्सी नंबर की होगी ये आपकी फर्स्ट ईयर की थ्योरी। आपको जितना भी मेहनत करनी है ना इसमें करनी है आपको, ये छः पेपर है आपके। इसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे आपका बीस नंबर का क्या होता है, इंटरनल होता है, तो एक सौ बीस हो गया ये एक सौ बीस। तो यहाँ पे तो आपको लगभग लगभग एक सौ दस, एक सौ पंद्रह या एक सौ नौ या आठ के आसपास दे दिया जाता है पूरा नंबर यहाँ पे। इसी के साथ साथ सौ नंबर का हो गया ये आपका जो आपके फाइल्स बनाओगे या आपकी टीचिंग होगी उसके आधार पे यहाँ पे भी लगभग आपको नब्बे पिचानवे नंबर दे दिए जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए इसमें तो आपको मेहनत करनी ही नहीं, ये तो आपका फुल नंबर आपको मानो कि मिल चुका है। जितना भी और मेहनत और जो करना है ना ये सब इस पे करना है, थ्योरी पे। छः पेपर है इसमें। तो आज से ही अपना देखिए जो आपके सब्जेक्ट हो गए या आपके पास कोई b.Ed करा होगा पहले वो ले लीजिए नोट्स या मॉडल, और अच्छे से बुक्स लीजिए तो बेहतर रहेगा, क्योंकि टेट सी टेट में आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कहीं से भी, इसी में से आएगा आपका। तो यहाँ पे कुल मिला के 700 नंबर में से आपका ये जो है आपका रिजल्ट बनता है, और पिछहत्तर प्लस अगर आप थोड़ा सा अच्छे से पढ़ते हैं तो आराम से बन जाएगा आपका। चलिए दोस्तों इसके बाद यहाँ पे सेमेस्टर वाइज मैंने बता दिया। देखो इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा कि सेमेस्टर वाइज आप b.Ed कर रहे हो या आप ईयरली कर रहे हो। इसके बाद देखिए कितनी फाइल्स बनेगी। तो भाई देखिए फाइल्स जो बनी थी मेरी गवर्नमेंट कॉलेज में, ये मेरी जो फाइल थी फर्स्ट ईयर की ये लगभग बारह के आसपास बनी थी। अब इसमें क्या कौन कौन सी ये बनी थी, तो यहाँ पे देखिए तीन प्रकार की टीचिंग होती है, तो उसमें अभी मैं आपको बता दूंगा, लगभग यही आपको मैं बता रहा हूँ अभी। देखो एक तरीके से जो हमारी टीचिंग होती है, ट्रेनिंग होती है, उसमें जो लेसन प्लान बनाए जाते हैं वो भी एक फाइल के रूप में ही आपका बनता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले होगी हमारी क्या होगी जब एडमिशन लेंगे, तो ये होती है माइक्रो टीचिंग। माइक्रो टीचिंग की एक तरीके से पांच मेरे सब आपके लेसन प्लान बनेंगे हिंदी के और पांच एस एस टी के, अगर मेरे पास ये सब्जेक्ट है तो कितने आपके ये कुल मिला के एक फाइल ये हो गई। इसके बाद दूसरी फाइल जो होगी सिमुलेशन टीचिंग होगी, उसमें उन्हीं सब्जेक्ट के देखिए यानी कि आपकी ट्रेनिंग होगी उसमें, तो उसमें बनेंगे आपके दस लेसन प्लान उसमें बनेंगे। तो एक फाइल ये हो गई, यानी कि दूसरी मान लीजिए इसको, और तीसरा यहाँ पे आपको जो है आपकी मैक्रो टीचिंग होगी उसमें, यानी कि आपको जब आप पूरा तरीके से प्रिपेयर यानी कि तैयार हो जाएँगे पूरा अच्छे से, तो दूसरे स्कूल में आपको पढ़ाने के लिए भेजा जाएगा। तो उसमें आपके बनेंगे भाई आपका पंद्रह तीस लेसन प्लान बनेगा और तीस लेसन प्लान की जो है वहाँ पे कितनी फाइल बनेगी, दो फाइलें बनेगी, एक हिंदी और एक एसएसटी। या आप कॉमर्स से हो तो एक आपकी कॉमर्स की या दूसरी आपकी मैथ की। तो यहाँ पे तीन और चार मैं लिख देता हूँ फाइल, और इसी के साथ साथ एक वहीं पे बनेगा फाइल हमारा ऑब्जर्वेशन फाइल, यानी कि किस तरीके से आप वहाँ पे पढ़ा रहे हो उसमें नोट किया जाएगा, आपके मित्र करेंगे या वहाँ पे टीचर कर सकते हैं। तो पांच फाइल होगी ये। इसी के साथ साथ जो हमारे छः ये सब्जेक्ट है, इन छः के छः की लगभग इनमें पांच सब्जेक्ट की जो है ये जो कंपलसरी फाइल होती है, एक हिंदी की, इंग्लिश की, ये तो सभी को बनानी होगी, ऐसा नहीं कि आपके पास साइंस है तो आप नहीं बनाओगे, लेकिन बनानी होगी हिंदी, इंग्लिश, टेक्नोलॉजी तीन, और एक आपका बुक रिव्यू चार, और एक आपका बनेगी मेन सब्जेक्ट की। तो ये आपकी होगी कितनी, पांच फाइलें ये होगी। तो कुल मिला के दस फाइल तो ये हो गई इसमें। अब यहाँ पे लगभग यही फाइल बनती है। अब यहाँ पे आप बोलोगे क्या सभी को बनानी होगी, तो देखिए ये जो फाइल बता रहा हूँ मैं गवर्नमेंट कॉलेज के लिए बता रहा हूँ, लेकिन ये जो जैसे कुछ प्राइवेट कॉलेज है टीचिंग नहीं हो पाती अच्छे से, या वहाँ पे फोर्स नहीं किया जाता आपको फाइल बनाने के लिए, तो वहाँ पे ज़रूरी नहीं है। प्राइवेट के लिए देखिए हो सकता है कि कम फाइल भी आपको बनानी पड़े, या आपकी सेमेस्टर वाइज होगी तो वहाँ पे हो सकता है कि पाँच या छः फाइल बनानी होगी। तो अभी मैं आपको फाइल भी दिखा दूंगा किस तरीके से बनानी होती है। तो यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा मैं कंपलसरी पेपर दिखा दूँ आपको, ये थोड़ा सा देखिए समकालीन भारत एवं शिक्षा, कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन, ये फर्स्ट पेपर है, सभी के लिए कंपलसरी है ये आपका। देखिए अब इसमें क्या आता है, ये तो इसमें शिक्षा के बारे में आता है, प्राचीन काल में कैसी थी, वैदिक काल में कैसी थी शिक्षा, यानी कि स्कूल नहीं होते थे, गुरुकुल होते थे, वहाँ पे मास्टर जी नहीं होते थे, मास्टर यानी कि एक तरीके से हमारे जो गुरु थे वो होते थे। अब यहाँ पे क्या होता है, अब विद्यालय होते उस समय गुरुकुल में पढ़ने जाते थे। अब भाषा कैसी है, अब अंग्रेजी है या हिंदी माध्यम है, उस समय क्या होता था, संस्कृत भाषा होती थी, ठीक है। इस समय क्या है, फीस, तो फीस का माध्यम कुछ अलग था। अब यहाँ पे आज हॉस्टल है तो उस तरीके से वहाँ पे गुरुकुल होते थे। अब यहाँ पे एक तरीके से कह सकते हैं कि वहाँ पे जो ये विद्यार्थी होते थे ये किस तरीके से, तो ये गांव में जो है भोजन के लिए जाते थे और इकट्ठा करके ही पूरा जो है उसका मैनेजमेंट पूरा किया जाता था। तो उस समय के विद्यालय कौन-कौन से हैं, जैसे आपका प्राचीन काल के, तो उसमें ये आ जाएगा। इसी का कंपेयर करेंगे फिर ये आपके बौद्ध काल में, बौद्ध काल में शिक्षा कैसी थी, भाषा का माध्यम क्या था उसमें।
तो इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पे मध्यकालीन में यानी कि भाषा फारसी है और स्कूल की जगह क्या आ गए, मदरसे, या आपका ये कह सकते हैं। और साहित्य कौन कौन सा है, विद्यालय का नाम पूछ लिया जाएगा मध्यकाल के। तो इस तरीके से। इसके बाद आगे चल के क्या होगा, आधुनिक काल में यानी कि आप अंग्रेजी शिक्षा मैकाले का ये इसमें घोषणा पत्र जो है वो उससे रिलेटेड आएगा। तो बहुत ही सिंपल है ये वाला पेपर जो फर्स्ट पेपर। सबसे पहले यहाँ पे प्राचीन काल, उसके बाद सेम वही हेडिंग वही रहेगी आपकी, कुछ नहीं बदलेगा। बौद्ध काल आ जाएगा उसमें, उसके बाद आपका मध्यकाल और उसके बाद आधुनिक काल और उसके बाद अब वर्तमान को इससे कैसे रिलेट करेंगे। तो ये पूरा पेपर है, इसको स्ट्रक्चर एक है, आप सात से आठ पेज का नोट्स बनाओगे ना, फुल अच्छे से स्टडी इसकी कर सकते हो। चलिए इसके बाद यहाँ पे सेकंड पेपर होगा, ये कंपलसरी है, शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिचय पे, ठीक है। इसमें philosophical and psychological perspective of education, ये सभी के लिए कंपलसरी है। इसमें ये दर्शन शास्त्र का बहुत ही अच्छा सा पेपर है, ये बहुत ही अच्छे से इसको पढ़ना आप। इसका जो सिलेबस होगा जल्दी मैं ग्रुप पे भी अपलोड कर दूंगा इसको। इसके बाद देखिए अधिगमकर्ता के रूप में के रूप में विकास, growing up as a learner. तो इसमें पूरा जो ये पेपर होगा ना, ये कह सकते हैं कि इसको बाल विकास, जितने भी मनोवैज्ञानिक होंगे, सिद्धांत होंगे, सभी इसी से आएगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाता आपका टेट में, है ना, टेट हो या सी टेट हो। तो अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया तो सी टेट में आपको या यूपी टेट में आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। पूरा मनोवैज्ञानिक देखिए आपका सिगमंड फ्रायड होगा और भी आपके जैसे वाइगोत्स्की होगा, चोमस्की होगा, ये आपका अधिगम क्या है, समायोजन क्या है, कुसमायोजन क्या है, इसमें एनसीएफ पढ़ोगे आप, आरटी पढ़ोगे, तो ये सभी इसी में आ जाएगा। चलिए इसके बाद थोड़ा वीडियो लंबा हो गया, इसमें शिक्षक शिक्षण एवं तकनीकी टेक्नोलॉजी, इसमें वही आएगा, दृश्य श्रव्य सामग्री, और ये आपका ये कंप्यूटर आ जाएगा, प्रोजेक्टर आ जाएगा, किस तरीके से हम टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके आज शिक्षा में जो है आप जो है अच्छा बेहतर कर सकते हैं। जैसे आप यूट्यूब है, ये भी क्या है, टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आएगा आप, यानी कि आपका शिक्षण को अच्छा कर सकते हैं, इसमें प्रोजेक्टर का यूज कर सकते हैं, डिजिटल बोर्ड का यूज कर सकते हैं, तो ये सब इसमें पढ़ना होगा, ये भी कंपलसरी है आपके लिए। इसके बाद हिंदी शिक्षण, तो इसमें देखिए हिंदी शिक्षण पेडागोजी ऑफ हिंदी, यानी कि आप हिंदी को किस तरीके से पढ़ाओगे इसमें। तो यहाँ पे अगर बीए किया तो आप हिंदी पढ़ोगे, अगर आपने यहाँ पे कॉमर्स किया तो आप यहाँ पे कॉमर्स पढ़ोगे, अगर आपने बीएससी किया तो यहाँ पे आप पढ़ोगे मैथ पढ़ोगे या आप साइंस पढ़ोगे। तो ये है भैया आपका, देखो ये सभी के लिए ना अलग-अलग सब्जेक्ट होते हैं, जैसे चॉइस का, ये मेरा चॉइस वाला सब्जेक्ट था, ये पांचवा पेपर। इसके बाद देखिए आपका सामाजिक विज्ञान शिक्षण, यानी कि सामाजिक विज्ञान शिक्षण यानी कि एक शिक्षक कैसे करेगा, यहीं पे क्या हो सकता है, यहाँ पे मेरा सामाजिक विज्ञान है, आपका यहाँ पे विज्ञान हो सकता है, है ना। तो आप कैसे करोगे, आप फिजिक्स पढ़ा रहे तो आप किस तरीके से क्या तकनीक अपनाओगे उसमें। यहाँ पे अगर आप मैथ है, पेडागोजी ऑफ मैथ, तो यहाँ पे आप मैथ को किस तरीके से पढ़ाओगे, आपको भिन्न पढ़ाना है तो कैसे पढ़ाओगे, तो ये सब चीज़ें होती है यहाँ पे। अब आपके मन में आएगा क्या यहाँ पे हम सामाजिक विज्ञान शिक्षण में यहाँ पे क्या बाबर हुमायूं पढ़ेंगे, तो आप यहाँ पे कुछ भी नहीं ऐसा पढ़ोगे। यहाँ पे आप कोई भी आपका साइंस का कोई भी सिद्धांत नहीं पढ़ोगे, केवल ये पढ़ोगे कि आपको टीचिंग कैसे करानी है, कैसे करनी है, बस। तो ये आपके पेपर हो गए। यहाँ पे टीचिंग ऑफ थ्री टाइप्स, यहाँ पे तीन प्रकार की ट्रेनिंग होगी। सबसे पहले होगी आपकी माइक्रो टीचिंग, उसके बाद होगी आपकी सिमुलेशन टीचिंग, ये भी आपकी कॉलेज में होगी। इसके बाद होगी आपकी मैक्रो टीचिंग, जो अन्य स्कूल में आपको पढ़ाने के लिए भेजा जाएगा यहाँ पे। तो माइक्रो टीचिंग हमारे जो मित्र हो गए, यानी कि आप कह सकते हैं कि जितने भी हमारे फ्रेंड हो गए, इस पूरा सर्किल होगा, वो सभी बैठेगा एक तरीके से जैसे क्लास चल रही हो, वहाँ पे टीचर भी आपको ऑब्जर्व करेंगे और यहाँ पे आपकी ट्रेनिंग होगी, आप पढ़ाओगे किस तरीके से आप क्लास में पढ़ाओगे। तो यहाँ पे हेजिटेशन होता है, लेकिन हेजिटेशन कुछ नहीं है, आप स्टार्टिंग में आप लगेगा, लेकिन सभी जो क्लास होगी वो सपोर्ट करने के लिए होगी आपको। यहाँ पे भी आपको ऐसे ही, यानी कि आपका कोई जो कमियाँ रह गई हो वो आपकी दूर की जाएगी। यहाँ पे किसी को भी हतोत्साहित नहीं किया जाता, प्रोत्साहित किया जाता है B.Ed में। जब ट्रेनिंग होती है ना तो ये लगता है कि ये तो मेरे मतलब मेरी एज का है, तो ये मैं छोटा सा इससे क्वेश्चन पूछूँगा तो उसमें मतलब आ, गलत लगेगा। गलत नहीं है, वहाँ पे आपको केवल और केवल सपोर्ट करना है, टीचर का काम ही सपोर्ट करना होता है। तो वहाँ पे सभी जो विद्यार्थी होते हैं एक टीचर के रूप में होते हैं। इसके बाद मैक्रो टीचिंग अन्य स्कूल में भेजा जाएगा, लगभग आपकी पंद्रह से बीस दिन की ट्रेनिंग होती है ये आपकी। तो देखिए मैं आपको फाइल दिखा रहा हूँ, तो आप इस तरीके से फाइल बना सकते हैं फर्स्ट ईयर में। ये सभी को बनानी होगी, ये चाहे किसी भी ग्रुप का हो। इसमें देखिए reading reflecting on text book review, यानी कि आपने बुक्स कौन कौन सी पढ़ी है तो आप यहाँ पे अपने व्यूज़ दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे, हालांकि सारी मैंने बुक्स नहीं पढ़ी थी, इसमें से कुछ चार पांच बुकें मैंने ज़रूर पढ़ी थी। देखिए नमक का दरोगा मैंने अच्छे से पढ़ा है, रश्मि रथी पढ़ा है, वन, वन इंडियन गर्ल मैंने पढ़ा है, और इसमें देखिए नेत्रहीनों की आंखें, ये लुइस ब्रेल की जो बुक है ना, ये मैंने अच्छे से पढ़ा है। इसके बाद देखिए चिंता छोड़ो सुख से जियो डेल कार्नेगी की, ये भी मैंने पढ़ी थी सच में, है ना। इसी तरीके से मैंने इसका बुक रिव्यू किया, सारी मैंने नहीं पढ़ी थी। तो इसमें दस बुक रिव्यू करने होते हैं सभी को, तो ये आप देख देख सकते हैं इसको। प्रेमचंद नमक का दरोगा, इसको अपने शब्दों में, नमक का दरोगा प्रकाशन कहाँ से किया, लेखक कौन है इसका, भाषा क्या है इसकी, I S B N number क्या है इसका, पृष्ठ कितने हैं इसमें और मूल्य इस बुक का कितना है, पूरा एक अपना निचोड़ इसमें देना है, आपने इससे क्या सीखा या इसमें क्या था। तो ये बहुत ही अच्छी कहानी है, नमक का दरोगा है एक, जैसे आज ना, आज जैसे आप कह सकते हैं डोनेशन को लेके, तो इसी तरीके से इनका रोल था एक दरोगा के रूप में। तो बहुत ही इंस्पायरेशन, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है ये, आप इसको देख सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको ये फाइल बनानी होती है, दस बुक रिव्यू करने होते हैं। लगभग मेरे पास बीस से पच्चीस बुक रिव्यू है अभी भी, जैसे जिसको ज़रूरत होती है तो मैं डाल देता हूँ उसको। वैसे मैंने यूट्यूब पे ऑलरेडी ये अपलोड कर रखे हैं सारे वीडियो। अगर आपने कोई भी बुक पढ़ी है ना B.Ed से रिलेटेड या इसके अलावा भी, तो उसको भी आप बुक रिव्यू के रूप में कर सकते हो। देखो ये भी यहाँ पे कंपलसरी फाइल है, देखो यहाँ पे फर्स्ट ईयर की ये है आपका स्ट्रेंथिंग और हिंदी लैंग्वेज ऑफ प्रोफिशिएंसी है ना, इसमें ये E P C one, E P C one और इसका ये फाइल है, ये सभी के लिए बनेगी, चाहे किसी ने कॉमर्स यानी कि बी कॉम किया, बी एस सी, बी कॉम, कुछ भी B.Ed में देखो ये कंपलसरी फाइल है। और यहाँ पे आप फाइल बनाओगे ना तो अच्छे से आपके नोट्स भी ये तैयार हो जाएंगे। देखो पूरा आप हिंदी यहाँ पे फाइल बनाओगे ना, किसी से फाइल मत बनवाना अपने B.Ed की, खुद बनानी है आपको इसमें, तो आप बहुत अच्छा इसमें सीख जाओगे इसमें, और हिंदी का एक एक टॉपिक खुद ही आपका क्लियर हो जाएगा इसमें। देखो वर्णमाला का पूरा डिटेल्स क्या इसमें यहाँ पे देखो, व्यंजन क्या होते हैं, व्यंजन के बारे में पूरा यहाँ पे वीडियो बड़ा हो गया ज़्यादा, लेकिन मुझे आशा है कि अब आपका कोई डाउट्स नहीं बचा होगा। तो इस तरीके से फाइल बनानी होगी। लगभग यहाँ पे आपको दस से बारह फाइल अगर गवर्नमेंट में है, प्राइवेट में है तो पाँच से छः फाइल आपकी बनेगी ये। और रही बात आपकी प्रैक्टिकल की ना, तो आपके नंबर फुल दिए जाते हैं, लगभग आपके नब्बे से पचानवे परसेंट आपको मेहनत जो करनी है ना पूरा, वो थ्योरी पेपर में करनी है बस आपको। चलिए तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको समझ आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है, समझ आया तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए आप सभी। ये हिंदी है, इंग्लिश है, ये फाइल जो है ना आपकी जो कंप्यूटर वाली फाइल है आपकी आईसीटी की, वो सभी को बनानी होती है।